omshanti. तीस अक्टूबर की शिरोधारा में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि दीपमाला पर यथार्थ विधि से अपने दैवी पद का आह्वान करने वाले पूज्य आत्मा भवा। दीपमाला पर पहले लोग विधि पूर्वक दीपक जगाते थे। दीपक बुझे नहीं, ये ध्यान रखते थे। दीपक बुझना मतलब कि सोल कॉन्शियसनेस कम ना हो जाए, आत्माभिमान खत्म ना हो जाए। ग्रिट डालते थे, कम होने से ग्रिड डालते जाते हैं, मतलब ज्ञान को लेते जाए लेते जाए <coughs> ताकि आत्मा की ज्योति जगी रहे। विधि पूर्वक आह्वान के अभ्यास में रहते थे। अभी तो दीपक के बजाय बल्ब जगा देते हैं, दीपमाला नहीं मनाते। अब तो मनोरंजन हो गया है। आह्वान की विधि अथवा साधना समाप्त हो गई है। माना जो भी हम जिन प्रथाओं से दीपमाला मनाते थे वो ख़त्म हो चुका है। आह्वान की विधि, देवी देवताओं को आह्वान करना, अपने अंदर देवत्व को आह्वान करना अथवा साधना समाप्त हो गई है। स्नेह समाप्त हो सिर्फ स्वार्थ रह गया है। इसलिए यथार्थ दाता रूपधारी लक्ष्मी किसी के पास आती नहीं। लेकिन आप सभी यथार्थ विधि से अपने दैवी पद का आह्वान करते हो, इसलिए स्वयं पूज्य देवी देवता बन जाते हो। दोनों में बहुत अंतर है। एक है हमारा रिलीजियस जो भक्ति मार्ग में हम करते हैं, और ज्ञान मार्ग में उसको हम समझते हैं कि अपनी भीतर आत्मा की ज्योति को जगाना और उसके अनुसार अपने अंदर देवत्व को पैदा करना, जिसको कहते हैं देवताओं को आह्वान करना, अपने अंदर के देवता को आह्वान करना। इसको और क्लियरिटी से समझने के लिए brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय में चाहिए और गहराई से समझें इसको। omshanti.